आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश के सात हजार से ज्यादा मेधावी विद्यार्थियों को आज मिलेंगे स्कूटी खरीदने के लिए पैसे। राज्य स्तरीय कार्यक्रम शहडोल में होगा। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर आज शाम करीब छह बजकर चार मिनट पर उतरने का प्रयास करेगा चन्द्रयान-3। मुख्यमंत्री सीखो-कमाओ योजना का शुभारंभ। मुख्यमंत्री ने कहा, योजना का दायरा बढ़ाया जाएगा। और बैतूल जिले में शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के उद्देश्य से दस्तक अभियान जारी। अब तक नब्बे हजार से ज्यादा बच्चों की हुई जांच। अब समाचार विस्तार से। निःशुल्क स्कूटी वितरण योजना के अंतर्गत प्रदेश में संचालित शासकीय हायर सेकेण्डरी विद्यालयों में सत्र 2022-23 में प्रथम स्थान पाने वाले छात्र छात्राओं को आज स्कूटी खरीदने के लिए राशि प्रदाय की जाएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शहडोल में आयोजित राज्य स्तरीय स्कूटी वितरण समारोह के मुख्य अतिथि होंगे। निःशुल्क स्कूटी वितरण योजना के अंतर्गत इस वर्ष प्रदेश के कुल सात हजार सात सौ नब्बे विद्यार्थी लाभान्वित होंगे। इसमें पेट्रोल स्कूटी चयनित करने वाले चार हजार आठ सौ छह विद्यार्थी और ई स्कूटी चयनित करने वाले दो हजार नौ सौ चौरासी विद्यार्थी शामिल हैं। राज्य शासन द्वारा पेट्रोल स्कूटी चयनित करने वाले विद्यार्थियों को प्रति विद्यार्थी नब्बे हजार रुपये की राशि और ई स्कूटी चयनित करने वाले विद्यार्थियों को प्रति विद्यार्थी एक लाख बीस हजार रुपये की राशि स्वीकृत की गई है। इस तरह कुल सात हजार सात सौ नब्बे विद्यार्थी को स्कूटी के लिए उन्यासी करोड़ छह लाख बीस हजार रुपये राशि की स्वीकृति दी गई है। इंदौर में एक सौ बासठ विद्यार्थियों को आज ई स्कूटी वाहन का वितरण किया जाएगा। नीमच जिले के पैंसठ हायर सेकेण्डरी स्कूलों के एक सौ सोलह छात्र छात्राओं को, अनूपपुर जिले के एक सौ चौवालीस विद्यार्थियों को, डिंडोरी जिले के एक सौ तैंतीस, आगरमालवा जिले के अड़तालीस और खंडवा में एक सौ सतहत्तर छात्र छात्राओं को स्कूटी प्रदान की जाएगी। दुनिया भर के लोग उस ऐतिहासिक क्षण की उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहे हैं जब चन्द्रयान-3 का लैंडर मॉड्यूल आज शाम करीब छह बजकर चार मिनट पर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने का प्रयास करेगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने कहा कि चन्द्रयान-3 का मिशन कार्यक्रम के अनुसार चल रहा है। लैंडर विक्रम के अंतिम चरण की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। लैंडर विक्रम के अंदर रोवर प्रज्ञान है। इसरो ने लगभग सत्तर किलोमीटर की ऊंचाई से लैंडर के कैमरे से भेजी गई चंद्रमा की तस्वीरें जारी की है। प्रदेश के सभी स्कूलों में चंद्रयान की लैंडिंग का शाम साढ़े पांच बजे से लाइव प्रसारण किया जाएगा।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि भारत आने वाले वर्षों में दुनिया का ग्रोथ इंजन होगा। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में ब्रिक्स बिजनेस फोरम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में आर्थिक उथल पुथल के बावजूद भारत आज दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली प्रमुख अर्थव्यवस्था बन गया है। उन्होंने विश्वास जताया कि भारत जल्द ही पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था होगा। केंद्रीय नागरिक उड्डयन एवं इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि प्रदेश के 320 आधुनिक सीएम राइज स्कूलों का निर्माण किया जा रहा है। ये विद्यार्थियों के जीवन में प्रगति का मार्ग प्रशस्त करेगा। श्री सिंधिया ने ग्वालियर विधानसभा क्षेत्र में इक्यावन करोड़ तीस लाख रुपए की लागत से निर्मित होने वाले शासकीय पटेल सीएम राइज स्कूल का कल भूमि पूजन किया। श्री सिंधिया ने कहा कि प्रथम चरण में प्रदेश में 320 सीएम राइज स्कूलों का निर्माण किया जा रहा है। अगले चरण में इसे 900 सीएम राइज स्कूलों तक ले जाया जाएगा। उन्होंने कहा कि लाडली बहना जैसी योजनाओं को लागू कर प्रदेश सरकार ने देश भर में प्रशंसा प्राप्त की है। प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और लोकतंत्र सेनानी की सम्मान निधि अब तीस हजार रुपये मासिक हो गई है। वे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और लोकतंत्र सेनानी जो एक माह से कम निरुद्ध रहे हैं, उनकी सम्मान निधि दस हजार रुपये मासिक की गई है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इस संबंध में निर्देश जारी कर दिए हैं। लोकतंत्र सेनानियों को प्रदेश में स्थित रेस्ट हाउस और विश्राम गृहों में अधिकतम दो दिन तक ठहरने की सुविधा भी दी गई है। ये सुविधा उन्हें पचास प्रतिशत राशि भुगतान करने पर उपलब्ध रहेगी। लोकतंत्र सेनानी के दिवंगत होने पर उनके परिवार को दी जाने वाली निधि आठ हजार रुपये की गई है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर समाचारों में आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल भोपाल में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किया। उन्होंने युवाओं को अनुबंध पत्र देकर योजना का शुभारंभ किया। उन्होंने इस अवसर पर अपने संबोधन में कहा कि इस योजना का दायरा बढ़ाया जाएगा। अब व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में भी काम सीखने की व्यवस्था की जाएगी। मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि प्रदेश में अब तक साठ हजार युवाओं को नौकरी दे चुके हैं। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना में अब तक सोलह हजार सात सौ चवालीस कंपनियां पंजीकृत हुई है और अब तक सत्तर हजार तीन सौ छियासी पद सृजित हुए हैं। अब तक आठ लाख इकहत्तर हजार से ज्यादा युवा योजना में पंजीकृत हुए हैं और अब तक पंद्रह हजार से अधिक अनुबंध भी किए जा चुके हैं। इस योजना में छियालीस क्षेत्रों के सात सौ से अधिक पाठ्यक्रमों में युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्हें आठ से दस हजार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा।
बैतूल जिले में शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के उद्देश्य से दस्तक अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के तहत सत्रह अगस्त तक शून्य से पांच वर्ष तक आनुपातिक एक लाख नौ हजार आठ सौ चौहत्तर बच्चों में से तिरानवे हजार एक सौ बावन यानी कुल पिचासी प्रतिशत बच्चों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है। अभियान के दौरान इकहत्तर हजार आठ सौ चौवन बच्चों की हीमोग्लोबिन जांच की गई, जिनमें सात सौ चौवालीस अति कुपोषित बच्चों की पहचान की गई। एक हजार एक सौ नौ ग्रामों में दस्तक अभियान गतिविधि आयोजित की जा चुकी है। अभियान इकतीस अगस्त तक निरंतर चलाया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सेवड़ा क्षेत्र में रतनगढ़ वाली मैया का अद्भुत लोक बनाया जाएगा। इसके लिए पांच करोड़ की राशि खर्च होगी। उन्होंने सेवड़ा नगर के विकास के लिए भी पांच करोड़ की राशि स्वीकृत करने की घोषणा करते हुए कहा कि नया बस स्टैंड और नगर पालिका भवन भी बनाया जाएगा। सेवड़ा में इसी साल सीएम राइज स्कूल खुलेगा। मुख्यमंत्री कल दतिया जिले के सेवड़ा में जनदर्शन के दौरान लाडली बहना सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने क्षेत्र के विकास के लिए एक सौ उनसठ करोड़ रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन भी किया। इस अवसर पर केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बताया कि सिंधु नदी पर पुल का निर्माण किया जाएगा। मध्यप्रदेश कुटीर एवं ग्रामोद्योग विभाग के हथकरघा संचालनालय द्वारा इंदौर में तीन माह का हथकरघा वस्त्र बुनाई और वस्त्र छपाई का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। जिला हथकरघा कार्यालय एवं प्रशिक्षण केंद्र इंदौर से प्राप्त जानकारी के अनुसार 18 से 50 वर्ष तक का अभ्यर्थी हथकरघा से संबंधित बुनाई एवं वस्त्र छपाई का प्रशिक्षण ले सकते हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। इंदौर में कलेक्टर ने जन सहयोग और रेड क्रॉस के माध्यम से दिव्यांगजनों के लिए 31 स्कूटी स्वीकृत की। जिले में अभी तक लगभग 225 दिव्यांगजनों को स्कूटी उपलब्ध कराई जा चुकी है। नीमच में कलेक्टर ने भादवा माता में मास्टर प्लान के तहत निर्माणाधीन कार्यों का निरीक्षण कर प्रगति का जायजा लिया। दमोह के जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान हटा के एस के मिश्रा को दायित्वों के निर्वहन में लापरवाही बरतने पर निलंबित कर दिया गया है। पन्ना जिले में डायमंड पार्क स्थापना के लिए तीन करोड़ अंठानवे लाख रुपए की राशि का आवंटन भी किया गया है। झाबुआ के शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में विधिक साक्षरता जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। मुरैना विधानसभा छह के अंतर्गत सुभाष नगर में 50 प्रतिशत से कम मतदान क्षेत्र में चुनावी पाठशाला का आयोजन किया गया। शिवपुरी में जिला प्रशासन एवं जिला रोजगार अधिकारी के सहयोग से आज सुरक्षा सैनिक के पद पर भर्ती के लिए कैंप जनपद पंचायत शिवपुरी में आयोजित किया जाएगा। गुना में आहरण एवं संवितरण अधिकारियों को आयकर तथा टीडीएस पर जानकारी देने के लिए कल सेमिनार का आयोजन किया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश के सात हजार से ज्यादा मेधावी विद्यार्थियों को आज मिलेंगे स्कूटी खरीदने के लिए पैसे। राज्य स्तरीय कार्यक्रम शहडोल में होगा। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर आज शाम करीब छह बजकर चार मिनट पर उतरने का प्रयास करेगा चंद्रयान तीन। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ। मुख्यमंत्री ने कहा, योजना का दायरा बढ़ाया जाएगा। और बैतूल जिले में शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के उद्देश्य से दस्तक अभियान जारी। अब तक नब्बे हजार से ज्यादा बच्चों की हुई जांच। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।